दोस्तों, मैं कमल स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel NCERT with kamal में। आज हम पढ़ने वाले हैं ncert vigyan kaksha 8 का चैप्टर नंबर 2, जिसका नाम है सूक्ष्म जीव मित्र और शत्रु। तो हम इसके question answer को सॉल्व करने वाले हैं। तो अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए, सबसे पहला क्वेश्चन क्या है? सबसे पहला क्वेश्चन है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। हमको जो क्वेश्चन दिए हुए उनमें हमको क्या है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी। तो सबसे पहला क्वेश्चन है सूक्ष्म जीवों को खाली स्थान की सहायता से देखा जा सकता है। तो सूक्ष्म जीवों को किसकी सहायता से दे-, देखा जा सकता है? तो वो देखा जा सकता है सूक्ष्मदर्शी। तो आपको इसमें भरना है सूक्ष्मदर्शी भरना है, ठीक है, ठीक है। फर्स्ट का ये आंसर आपको सूक्ष्मदर्शी भरना है। उसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है नीले हरे शैवाल वायु से खाली स्थान का स्थिरीकरण कर देते हैं। तो किसका स्थिरीकरण कर देते हैं? तो वो कर देते हैं नाइट्रोजन का। नाइट्रोजन, इसमें भरना है आपको नाइट्रोजन। दोनों के आंसर हो जाएंगे। इसके बाद आपका आता है थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन है अल्कोहल का उत्पादन नामक सूक्ष्म जीव की सहायता से किया जाता है। अल्कोहल का उत्पादन कौन से सूक्ष्म जीव की सहायता से किया जाता है? तो वो किया जाता है ईस्ट की सहायता से, ठीक है। तो आप लिख लेना इसमें क्या, ईस्ट, ठीक है। उसके बाद आता है फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ क्वेश्चन है हैजा के द्वारा होता है। हैजा किसके द्वारा होता है? ठीक है, तो हैजा इसका आंसर है जीवाणु के द्वारा। क्लियर। तो सभी को आपको भर लेना है। ये थे आपके खाली स्थान। अब बात करते हैं हम अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है सही शब्द के आगे राइट का निशान लगाइए। आपको सही शब्द के आगे क्या है, राइट का निशान लगाना है। कौन सा राइट question answer है? तो एक प्रश्न के इसमें चार क्वेश्चन दिए होंगे, ठीक है। तो क्या है यहाँ पे देखिए, ईस्ट का उपयोग निम्न में से उत्पादन में होता है। कौन से उत्पादन में होता है ईस्ट का उपयोग? चीनी उत्पादन में, अल्कोहल उत्पादन में, बताइए, हाइड्रोलिक उत्पादन में या फिर ऑक्सीजन उत्पादन में। तो इसका आंसर है अल्कोहल उत्पादन में। कौन से में? अल्कोहल उत्पादन में ईस्ट का उपयोग किया जाता है। तो इसको निशान लगा लेना। इसके बाद अगला क्वेश्चन आता है निम्न में से कौन सा प्रतिजैविक है। आपको ये बताना है इसमें से कौन सा प्रतिजैविक है। तो पहला क्वेश्चन, पहला है यहाँ पे, पहला ऑप्शन आपके सामने सोडियम, सोडियम बाइकार्बोनेट, दूसरा है स्ट्रेप्टोमाइसिन, थर्ड है अल्कोहल और फोर्थ है ईस्ट। तो इसका जो राइट आंसर है वो है स्ट्रेप्टोमाइसिन, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है मलेरिया परजीवी का वाहक है, ठीक है। मलेरिया परजीवी का वाहक, मलेरिया को कौन फैलाता है? तो यहाँ पे तीन है, मादा एनफिलीज मच्छर, कॉकरोच, घरेलू मक्खी या फिर तितली। तो इसका राइट आंसर है मादा एनफिलीज मच्छर, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन इसका, संचारणीय रोगों का सबसे प्रमुख कारक है, बताइए कौन है? तो चींटी, घरेलू मक्खी, ड्रैगन मक्खी या फिर मकड़ी। तो इसका आंसर है घरेलू मक्खी, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, ब्रेड व इडली फूल जाती है, इसका कारण है क्या है बताइए? उष्णता, पीसना या फिर ईस्ट कोशिकाओं में वृद्धि या फिर मारने के कारण। तो इसका आंसर है ईस्ट कोशिकाओं में वृद्धि। तो ये सभी क्वेश्चन आपके हो गए कि नहीं, सभी को नोट कर लेना। उसके बाद इसका लास्ट क्वेश्चन है, चीनी को अल्कोहल में परिवर्तित करने का प्रक्रम का नाम क्या है? चीनी को अल्कोहल में परिवर्तित करने का जो प्रक्रम है उसका नाम क्या है? तो इसमें चार ऑप्शन दिए हैं आपको, नाइट्रोजन स्थिरीकरण, मोल्डिंग, किण्वन या फिर संक्रमण। तो इसका राइट आंसर है किण्वन, ठीक है। तो आपको ये सभी क्वेश्चन के जो आंसर जो दिए हैं उनको आप नोट कर लीजिए। इसके बाद हम बात करेंगे छोटे क्वेश्चनों की, ठीक है, जहाँ पे जोड़ियाँ हमको है। तो क्या है, कॉलम वन जीवों का मिलान आपको कॉलम सेकंड के जीवों से करना है। तो इसमें देखिए आपको ये जोड़ियाँ दी हुई हैं, इसमें आपको सबसे पहला दिया है जीवाणु। अब जीवाणु का जो राइट आंसर है वो है हैजा का कारक, ठीक है, आपको सामने लिखना है, मैं यहीं पे आपको बता रहा हूँ। उसके बाद सेकंड है राइजोबियम, ठीक है, सेकंड है राइजोबियम। राइजोबियम क्या है, तो आपको लिख देना है राइजोबियम है नाइट्रोजन स्थिरीकरण फर्स्ट, ठीक है। थर्ड है लैक्टोबैसिलस, तो इसका है दही का जमना, ठीक है। ईस्ट, ईस्ट है ब्रेड और बेकिंग, ठीक है। उसके बाद एक प्रोटोजोआ क्या है, तो वो है हैजा का कारक, ठीक है। और लास्ट में एक विषाणु, तो वो है एड्स का। तो आप सभी के निशान लगा लेना बिल्कुल, सभी को आप यहाँ पे जो मैच कर लेना, सामने सामने लिखना है आपको। तो ये थी जोड़ियाँ। इसके बाद अगले क्वेश्चन के बाद अब हम बात करते हैं यहाँ पे छोटे छोटे प्रश्नों की। तो सबसे पहला इसमें क्वेश्चन है, तो पहला क्वेश्चन आपका क्या, क्या सूक्ष्मजीव बिना यंत्र की सहायता से देखे जा सकते हैं? यदि नहीं तो वो कैसे देखे जा सकते हैं? तो इसका आंसर है नहीं, सूक्ष्मजीव बिना यंत्र की सहायता से नहीं देखे जा सकते। सूक्ष्मजीवों को हम बिना यंत्र की सहायता से नहीं देख सकते क्योंकि वो बहुत छोटे होते हैं, ठीक है। तो सूक्ष्मजीव को किसकी सहायता से देखा जा सकता है? सूक्ष्म जीव की सहायता से देखा जा सकता है। क्लियर, आगे आंसर समझ में आया क्या है? तो सूक्ष्म जीवों को हम बिना यंत्र के नहीं दे सकते। अगर हम उसको सूक्ष्म जीवों को देखना चाहते हैं तो किसकी सहायता से देखेंगे? सूक्ष्मदर्शी की सहायता से। एक यंत्र आता है जिसका नाम है सूक्ष्मदर्शी, ठीक है, उसकी सहायता से देख सकते हैं। तो ये आपका फोर्थ नंबर का क्वेश्चन था। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, सूक्ष्म जीवों के मुख्य वर्ग कौन-कौन से हैं? सूक्ष्म जीवों के मुख्य वर्ग कौन-कौन, सूक्ष्म जीवों के मुख्य वर्ग क्या-क्या है? तो पहला है यहाँ पे कवक, प्रोटोजोआ, शैवाल, जीवाणु और विषाणु, ठीक है। ये मुख्य जीवों के पांच वर्ग हैं, तो आपको ये याद रखने हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, वायुमंडलीय नाइट्रोजन का मिट्टी में स्थिरीकरण करने वाले सूक्ष्म जीवों का नाम लिखिए। वायुमंडल की जो नाइट्रोजन होती है उसे मिट्टी का स्थिरीकरण कैसे होता है ये बताते हैं, ठीक है। तो राइजोबियम जीवाणु, मिट्टी में उपस्थित जीवाणु और नीले हरे शैवाल, ठीक है, इन ये जो जीव हैं वो हैं। तो नाइट्रोजन स्थिरीकरण में जो सूक्ष्म जीव अपनी अहम भूमिका निभाते हैं वो कौन कौन से हैं? वो है राइजोबियम जीवाणु, मिट्टी में उपस्थित जीवाणु, नीले और हरे शैवाल, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, हमारे जीवन में उपयोगी सूक्ष्मदर्शियों के बारे में आपको, सूक्ष्म जीवों के बारे में आपको 10 पंक्तियां लिखनी है। तो सूक्ष्म जीवों के बारे में आपको बताना है कि वो हमारे जीवन में किस तरीके से उपयोगी हैं, आपको 10 पॉइंट लिखने हैं। तो पहला, पहला पॉइंट क्या है, देखो, सूक्ष्म जीव हमारे वातावरण में चारों ओर पाए जाते हैं। सूक्ष्म जीव हमारे चारों ओर हैं, ठीक है। उसके बाद सूक्ष्म जीव पर्यावरण को स्वच्छ, स्वच्छ रखते हैं, जैसे जैविक कचरा, सब्जियों के छिलके आदि को अपघटित करते हैं। सूक्ष्म जीव क्या करते हैं, कई जो इस कचरे को सड़ाते हैं, ठीक है, तो वो क्या हो जाता है, कचरा अपघटित हो जाता है, जिससे वो वातावरण कैसा हो जाता है, स्वच्छ हो जाता है। तो सूक्ष्म जीव क्या हमारे वातावरण को कैसा रखते हैं, स्वच्छ रखते हैं, ठीक है। ये दूसरा पॉइंट है। तीसरा क्या है, सूक्ष्म जीव मृदा को उपजाऊ बनाने में सहायक होते हैं। देखो कई सूक्ष्म जीव ऐसे होते हैं जो मिट्टी को कैसा बनाते हैं, उपजाऊ बनाते हैं, जो मिट्टी के अंदर होते हैं उससे मिट्टी कैसी बनती है, उपजाऊ, ठीक है, क्योंकि वो क्या करते हैं, खाद जनरेट कर देते हैं, खाद बना देते हैं। उसके बाद है कुछ बैक्टीरिया या कवक का उपयोग दवा बनाने में किया जाता है, ठीक है, ये जो सूक्ष्म जीव का उपयोग है। उसके बाद है कई सूक्ष्म जीव पौधों को रोगों से बचाते हैं। कई सूक्ष्म जीव क्या करते हैं, ऐसे जो पदार्थ होते हैं, ऐसे अपघटक होते हैं, उनको क्या है, ये सूक्ष्म जीव क्या कर देते हैं, नष्ट कर देते हैं, जिससे पौधे में जो रोग होते हैं वो होने से बच जाते हैं, ठीक है। सूक्ष्म जीवों की सहायता से दवाइयाँ बनाई जाती हैं। सूक्ष्म जीव जो होते हैं उनसे प्रतिजैविक दवाइयाँ बनाई जाती हैं, ठीक है। और सातवां पॉइंट है, सूक्ष्म जीव का उपयोग ब्रेड, केक, दही बनाने में किया जाता है। अब जो कई सूक्ष्म जीव होते हैं उनका उपयोग हम किस में करते हैं, कहीं ब्रेड बनाने में, कहीं केक बनाने में, ये सब बनाने में, ठीक है। और आठवां यहाँ पे टीका बनाने में किया जाता है। नौवां है अचार पनीर बनने में सूक्ष्म जीव का बहुत सहायक होता है। अचार बना, अचार जो होता है, अचार जो थोड़ा थोड़ा दिन बाद कैसा स्वादिष्ट बनता है, वो किसके कारण बनता है, सूक्ष्म जीवों के कारण ही बनता है। सूक्ष्म जीवों की सहायता से प्रतिजैविक बनाए जाते हैं। सूक्ष्म जीवों की सहायता जो एंटीबायोटिक दवाइयाँ होती हैं, छोटे छोटे बुखार खांसी, उन सब की जो दवाइयाँ जो बनती हैं वो किसके कारण बनती है, सूक्ष्म जीवों की सहायता से बनाई जाती है। तो ये 10 पॉइंट, आप 10 पॉइंटों को नोट कर लेना। इसके बाद अगला क्वेश्चन आता है, सूक्ष्म जीवों द्वारा होने वाले हानिकारक प्रभावों का संक्षिप्त में विवरण दीजिए। अब हम सूक्ष्म जीवों के हानिकारक प्रभाव यानी सूक्ष्म जीवों से हमको क्या-क्या नुकसान है उनको हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो इसका आंसर है सबसे पहले सूक्ष्म जीव क्या होते हैं, रोगवाहक होते हैं। सूक्ष्म जीव क्या रोगों को फैलाते भी हैं। जैसे मक्खी आपने देखी कि मक्खी क्या है, एक जगह से सूक्ष्म जीव को ले जाएगी दूसरी जगह, ठीक है।
या फिर मलेरिया या फिर खांसी। खांसी के अंदर क्या होते हैं, छोटे छोटे जीवाणु होते हैं, वो क्या एक एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में चले जाते हैं तो क्या हो जाता है, उस दूसरे व्यक्ति को भी खांसी हो जाती है, ठीक है। उसके बाद तीसरा है सूक्ष्म जीव जानवरों में रोग उत्पन्न करते हैं, ठीक है। उसके बाद तीसरा पॉइंट है सूक्ष्म जीव पौधों में रोग उत्पन्न कर देते हैं। कई सूक्ष्म जीव क्या करते हैं, पौधों में क्या है, रोग उत्पन्न कर देते हैं। और फोर्थ पॉइंट है सूक्ष्म जीव भोजन को विषैला बना देते हैं। कई सूक्ष्म जीव जो होते हैं अगर आप भोजन में मिल गए तो क्या होगा, भोजन कैसा हो जाएगा, जहरीला बन जाएगा। हो सकता है उससे व्यक्ति बीमार हो जाए या फिर उसको कुछ नुकसान हो जाए, हो सकता है उसकी जान भी चली जाए, ठीक है। तो ये है जीवाणु से होने वाले हानिकारक प्रभाव। तो आप इसको नोट कर लीजिए इस क्वेश्चन को। इसके बाद क्वेश्चन है प्रतिजैविक क्या है। क्वेश्चन क्या है, प्रतिजैविक क्या है, प्रतिजैविक लेते समय कौन-कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए। तो देखिए उत्तर है इसका, वे दवाइयाँ जो सूक्ष्म जीवों से होने वाले रोगों को रोकने में प्रयोग की जाती हैं, ठीक है। सूक्ष्म जीवों से होने वाले रोगों को रोकने में प्रयोग की जाती हैं वो दवाइयाँ क्या कहलाती हैं, प्रतिजैविक कहलाती हैं, एंटीबायोटिक जिसे हम बोलते हैं, एंटीबायोटिक बोलते हैं। तो एंटीबायोटिक का मतलब होता है प्रतिजैविक दवाइयाँ, ठीक है। तो वे दवाइयाँ जो सूक्ष्म जीवों से होने वाले रोगों को रोकने में प्रयोग की जाती हैं क्या कहलाती हैं, प्रतिजैविक दवाइयाँ कहलाती हैं, ठीक है। विशेष प्रकार के सूक्ष्म जीवों का संवर्धन करके प्रतिजैविक बनाए जाते हैं। देखिए ये जो बनाए जाते हैं वो किसकी सहायता से, सूक्ष्म जीवों को संवर्धित करके इनका निर्माण किया जाता है। इसके बाद देखिए सूक्ष्म प्रतिजैविक लेने से पहले हमको क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए, ये इसमें लिखा हुआ है। तो सबसे पहले बिना डॉक्टर की सलाह के प्रतिजैविक दवाइयों का प्रयोग नहीं करना चाहिए, सबसे पहला। दूसरा, कम बुखार, जुकाम, खांसी में प्रतिजैविक का प्रयोग नहीं करना चाहिए, ठीक है। और तीसरा है अनावश्यक रूप से ली गई दवाइयाँ शरीर के लिए उपयोगी जीवाणुओं को क्या कर देती हैं, नष्ट कर देती हैं। तो हमेशा हमको प्रतिजैविक दवाइयाँ नहीं लेनी चाहिए, प्रतिजैविक दवाइयों को हमको डॉक्टर की सलाह पर ही लेना चाहिए, ठीक है। तो ये थे प्रतिजैविक दवाइयाँ लेते समय हमको ध्यान रखने वाली बातें हैं, ठीक है, नोट कर लेना इनको। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।